जय हिंद। देश में काम करने वाले सभी बैंक अपने ग्राहकों को कुछ सेवाएँ फ्री देते हैं, लेकिन बैंकों की कुछ सेवाएँ ऐसी भी है जिनके लिए ग्राहकों को फीस देनी पड़ती है जो आपको नहीं पता चलती है। बैंक में आपके खून पसीने की कमाई सिर्फ सुरक्षित ही नहीं रहती, बल्कि उस पर ब्याज के रूप में रिटर्न भी मिलता है। इसके अलावा आपका पैसा, आपका बैंक ही आपके कई अन्य ज़रूरी कामों को पूरा करने में मदद करता है। वैसे तो बैंक की कई सर्विसेज फ्री होती है, लेकिन बैंक से जुड़े हुए जुड़े हुए ऐसे भी कई काम हैं जिनके लिए आपको हर हाल में अपनी जेब ढीली करनी ही पड़ती है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बैंक की उन सेवाओं के बारे में जो फ्री नहीं है और उसके लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पूरा कर देखते हैं और वीडियो पूरा देखना है दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना, क्योंकि ये काम की चीज़ है। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। इसके अलावा बैंक से जुड़ी योजनाएँ और भी काम की योजनाएँ जानने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला मैं बताने जा रहा हूँ कैश ट्रांजैक्शन। जी हाँ, जिसको बोलते हैं कैश के लेन देन। देश के सभी बैंक अपने ग्राहकों को कैश ट्रांजैक्शन की सुविधाएँ मुहैया कराते हैं, मतलब कैश का लेन देन होता रहता है आपकी बैंक से, आपकी ब्रांच से। बैंकों में आमतौर पर कैश ट्रांजैक्शन की सुविधा पूरी तरह से फ्री होती है, लेकिन एक लिमिट के बाद, जी हाँ, एक लिमिट के बाद होने वाले ट्रांजैक्शन पर आपको पैसे चुकाने होते हैं। सरकारी बैंकों में लिमिट के बाद कैश ट्रांजैक्शन पर बीस रुपये से लेकर सौ रुपये तक का चार्ज देना पड़ता है। ये सभी बैंकों में है, लगभग सभी बैंकों में है। आप लोग, आप लोगों में से किसी को अगर चार्ज लगा हो कैश ट्रांजैक्शन का, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। चलिए अगला देखते हैं। आईएमपीएस नाम तो सुना ही होगा दोस्तों। मौजूदा समय में आप किसी भी बैंक खाते से चुटकियों में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं आईएमपीएस के माध्यम से। आईएमपीएस यानी इंटरमीडिएट पेमेंट सर्विस, ठीक है दोस्तों। इसकी मदद से आप देश में, देश से आप देश में किसी भी बैंक खाते में कुछ सेकंड्स में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन इस सेवा के लिए आपको कुछ बैंकें एक रुपये से लेकर पच्चीस रुपये तक का चार्ज लगाती है, जो कि आपको नहीं पता चलता है और आपके अकाउंट से कट जाता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है दोस्तों चेक पेमेंट। जी हाँ, चेक पेमेंट। देश के सभी बैंक कैश ट्रांजैक्शन की तरह चेक पेमेंट की भी सुविधा देते हैं, मतलब चेक से पेमेंट करने का, लेने का, देने का। आमतौर पर एक लाख रुपये तक के चेक पेमेंट पूरी तरह से फ्री ही होते हैं, लेकिन एक लाख रुपए से ज़्यादा अमाउंट वाले चेक पर पेमेंट पर आपको क्लियरेंस चार्ज के रूप में एक सौ पचास रुपये तक की फ़ीस देनी होती है। कई बैंक ये फ़ीस आपके अकाउंट से वसूल करती है, आपके खाते में से पैसे काट लेती है, जो आपको बाद में पता चलता है। तो ये सुविधा भी बिल्कुल सभी जगह फ्री नहीं है। जिन लोगों का चेक पेमेंट का चार्जेस कटा है वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ठीक है, अगला है दोस्तों एटीएम ट्रांजैक्शन। जी हाँ, एटीएम ट्रांजैक्शन मतलब एटीएम से लेन देन, एटीएम से पैसे निकालना और एटीएम की मदद से पैसे जमा करना। सभी बैंक अपने ग्राहकों को फ्री एटीएम ट्रांजैक्शन की सुविधा देती है, लेकिन लेकिन फ्री एटीएम ट्रांजैक्शन की भी एक लिमिट होती है जो कि आरबीआई द्वारा सेट है, बैंक द्वारा सेट है।
एक महीने में फ्री लिमिट के बाद जितने भी एटीएम ट्रांजैक्शन होते हैं उस पर ग्राहकों को बीस रुपये से लेकर पचास रुपये तक का चार्ज देना होता है पर ट्रांजैक्शन। जी हाँ, एक ट्रांजैक्शन का बीस रुपये से लेकर पचास रुपये का ट्रांजैक्शन देना होता है, साथ में ट्रांजैक्शन चार्जेस देना होता है, साथ ही साथ उस पर जीएसटी भी लगता है। अगला है दोस्तों एसएमएस चार्जेस। आप बैंक में जाके बोलते हो मेरे एसएमएस नहीं आ रहा, मेरा ये नहीं आ रहा, मेरा वो नहीं आ रहा है, तो दोस्तों इसका आप बिल्कुल सही बोलते हो, क्योंकि इसके चार्जेस काटती है बैंक। आपको एसएमएस भेजने का, आपको एसएमएस के माध्यम से सूचित करने का कि आपने पैसे निकाले या आपके से आपके पैसे आपके अकाउंट में जमा हुए, सारी सुविधाएँ देने के लिए एसएमएस चार्जेस लगते हैं। लेकिन जब भी आपके बैंक अकाउंट में कोई भी अमाउंट क्रेडिट या डेबिट होता है तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर जो भी नंबर रजिस्टर होता है उस पर नोटिफिकेशन आता है, जो कि बिल्कुल फ्री नहीं है। सभी बैंक एसएमएस के ज़रिए इस नोटिफि-, नोटिफिकेशन भेजने के एवज में चार्ज वसूल करते हैं। नॉर्मली ये चार्ज सत्रह रुपये सत्तर पैसा होता है, मतलब पंद्रह रुपये चार्ज होता है, सत्रह और अठारह परसेंट जी एस टी, मतलब सत्रह रुपये सत्तर पैसा हो जाता है। लेकिन आपको बता दूँ कि ग्राहकों को सेवाएं देने के लिए ली जाने वाली फ़ीस अलग-अलग बैंकों में अलग-अलग है। इसके साथ ही अन्य जी एस इन सब पर जीएसटी चार्जेस भी लगता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दोस्तों न्यूनतम बैलेंस। जी हाँ दोस्तों, बैंक अकाउंट में निश्चित सीमा तक बैलेंस को मेंटेन करना होता है। अगर आपने खाते में उससे कम अमाउंट होता है, आपके खाते में उससे कम अमाउंट होता है, तो आपको न्यूनतम बैलेंस चार्ज देना होता है, मिनिमम बैलेंस चार्ज देना होता है। जैसे कई बैंकों में अकाउंट के मिनिमम बैलेंस दस हज़ार है, कई बैंक में एक हज़ार है, कई बैंक में दो हज़ार है, सब बैंक में मिनिमम बैलेंस का एक लिमिट सेट की हुई है, उतने रुपये होते हैं। अगर उससे कम अमाउंट होगा तो आपको उसका चार्ज लिया जाएगा। तमाम बैंकों में न्यूनतम बैलेंस की सीमा होती है और ये मेंटेन न करने पर इसकी चार्ज भी अलग-अलग होते हैं और इसको आपको चार्ज चुकाना पड़ता है। किस बैंक में कितना न्यूनतम बैलेंस का है, न्यूनतम बैलेंस है, अगर आपको जानना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, कार्ड रिप्लेसमेंट यानी कि ATM card replacement, debit card replacement. अगर आपका डेबिट कार्ड खो गया, एटीएम कार्ड खो गया, तो दूसरा कार्ड लेने के लिए भी आपको चार्ज देना पड़ता है और ये चार्ज पचास रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक हो सकता है। हर बैंक का अलग-अलग तरह से अलग-अलग चार्जेस होता है, अलग-अलग कार्ड का अलग-अलग चार्जेस होता है। तो ये सारे जो मैंने आपको बताए, सारे के सारे जो है बैंक के चार्ज की एक जो रूपरेखा बनी हुई है उस हिसाब से बैंक काटती है और आपको पता नहीं चलता। आप बिल्कुल धड़ल्ले से इस सर्विस, इन सभी सर्विसेज का लाभ उठाते हैं और आप सोचते हैं कि फ्री है, लेकिन ये फ्री नहीं होती है। अगर आप लोगों को पता था तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, नहीं पता था तो कमेंट करो। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।